दोस्तों, अक्सर आपने कहा हुआ ये सुना होगा कि अभी जब भारत में दिन होता है तब अमेरिका में रात होती है। अक्सर आपने ये बात सुनी होगी कि जब भारत में दिल्ली में दिन है तब लंदन में रात है, न्यूयॉर्क में रात है, ठीक है ना, ऐसी बात होती है। तो अक्सर ये होता क्यों है, तो आज हम जानने वाले हैं इसी का जड़, यानी कि मानक समय। भारत का जो मानक समय है greenwich mean time, उसे हम जानेंगे जीएमटी के बारे में, ठीक। सारा कुछ कब से बना, क्यों बना, कैसे बना और ये सब कैसे होता है, तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, bharat ka maanak samay जिसे हम बोलते हैं वह जो पूरे विश्व का एक मानक समय रखा गया है, और पूरे विश्व का जो मानक समय रखा गया है वह कहाँ पे रखा गया है, इंग्लैंड में। इंग्लैंड इंग्लैंड का एक शहर का नाम है greenwich, वहीं पे रखा गया है पूरे विश्व के शहर का नाम। शॉर्ट में हम इसे बोलते हैं जीएमटी और इसका फुल फॉर्म होता है greenwich mean time, ठीक। इसे जीएमटी बोला जाता है शॉर्ट में, और इसका नाम क्या होता है, greenwich mean time, ठीक। अब देखिए ये क्या होता है और किस प्रकार काम करता है। जैसे कि भारत, भारत का देशांतर के, के हिसाब से इस प्रकार काम करता है। तो भारत बिरासी डिग्री देशांतर में स्थित है, ठीक, आपको मालूम है जिस प्रकार। और बिरासी डिग्री यानी कि बिरासी को हम गुना करेंगे चार से तो हमारा हो जाएगा साढ़े पाँच घंटे, यानी कि जितने भी समय इंग्लैंड में होगा उससे साढ़े पाँच घंटे हम ज़्यादा पहले होंगे, ठीक। ये हो गया हमारा पहला समय। तो ये हो गया भारत का मानक समय। भारत का मानक समय कहाँ से लिया गया है, तो मैं बता दूं कि भारत का मानक समय इलाहाबाद से लिया गया है। अभी आप वीडियो पे बने रहेंगे, इसे इंटरेस्टिंग चीज़ें बताऊंगा जो आप किसी अन्य वीडियो पे नहीं पाएंगे, ये मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ, ठीक ना। तो भारत का मानक समय कहाँ से लिया गया है, इलाहाबाद, जो कि उत्तर प्रदेश का एक राज्य के अंदर में आता है इलाहाबाद। उसका एक छोटा सा शहर है नैनी, वहाँ से लिया गया है। और कितने देशांतर में, तो पूर्वी बिरासी पॉइंट फाइव डिग्री पूर्वी देशांतर में, साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर में, जो कि इलाहाबाद से लिया गया है। नैनी नामक छोटा सा शहर है उससे, इलाहाबाद के, और इलाहाबाद पड़ता है हमारे उत्तर प्रदेश में। ये चीज़ हो गई। और यह greenwich समय से कितने घंटे आगे है, यानी कि इंग्लैंड के समय से कितने घंटे आगे है, साढ़े पाँच घंटे। अब बात कर लूँ कि यह जो समय नापा गया यह कब से माना जा रहा है, तो यह समय माना जा रहा है उन्नीस सौ बहत्तर से, ठीक। यह समय माना जा रहा है उन्नीस सौ बहत्तर से। और जो इंग्लैंड में जो यह समय पूरा विश्व में स्थापित किया ना, यह स्थापित किया था एक सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस से। भारत का मानक समय greenwich जो समय है एक सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस से हो गया, ठीक। अब जानते हैं कि क्या एक देश में एक से ज़्यादा मानक समय हो सकते हैं? जी हाँ, हो सकते हैं। एक देश में एक से ज़्यादा मानक समय हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अमेरिका की। तो अमेरिका में एक मानक समय नहीं बल्कि वहाँ पे नौ मानक समय हैं, यानी कि नौ प्रकार के समय होते हैं, ठीक। आप जिस क्षेत्र में रहते हैं, जो सात क्षेत्र आपके सामने पड़ता है उससे आप मानेंगे।
उसके बाद बात बात करते हैं कनाडा की। तो कनाडा में छः मानक समय हैं, चीन में पाँच मानक समय हैं, ठीक। और सबसे ज़्यादा विश्व में सबसे ज़्यादा मानक समय है रूस के। रूस के कितने मानक समय हैं? ग्यारह। रूस के टोटल ग्यारह मानक समय हैं, जो कि विश्व के सबसे ज़्यादा मानक समय होता है, ठीक। यह किस प्रकार होता है? तो इंग्लैंड के जो समय होता है वह पूरे विश्व के समय के साथ तुलना की जाती है। जब यहाँ पे दिन होता है तो कहीं पे रात होती है। यह इस कारण होता है क्योंकि एक डिग्री से दूसरे डिग्री दक्षिण जो होता है देशांतर रेखा, एक डिग्री देशांतर से दो डिग्री देशांतर के बीच सूर्य को घूमने में चार मिनट लगता है, ठीक। तो आपके जो भी आप कंट्री में रहते हैं, जिस भी देश में रहते हैं, उसके देशांतर के साथ अगर आप चार को गुना कर देंगे, ठीक, तो वह आपका समय निकल जाएगा। जैसे भारत का बिरासी डिग्री फाइव है, बिरासी पॉइंट फाइव देशांतर, तो उसको अगर हम चार से गुना करेंगे तो हमारा आता है तैंतीस सौ, और उसको फिर हम साठ से भागा दे देंगे तो आ जाएगा हमारा साढ़े पाँच घंटा, ठीक। इसको अगर मैं एक नेक्स्ट वीडियो में आपको कॉपी के साथ शेयर करके और पूरा प्रॉपरली समझाऊंगा और एक वीडियो भी बनाऊंगा। यह था एक इंटरेस्टिंग टॉपिक जो काफ़ी अच्छा लगेगा और काफ़ी जाना भी चाहिए, ताकि आप देश के एक अच्छे नागरिक बन सकें, पढ़े लिखे, जो एक अच्छा बोला जाता है गुड सिटीजन ऑफ इंडिया, वो आप बन सकें। तो thank you for watching this video and bye bye, take care of your health, और फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।